नुश्कार मेरे नाम पिंटू शिंग यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं भूचपुरी रिमजिम दोस्तों भूचपुरी इंडस्ट्री के ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादो के फिल्म संगर्च 2 जो है वो पुरे देश में चर्चा का बिसे बने हुई है टाइकर्स रॉफ के फिल्म को भी कई जगों पर ये फिल्म पचारती नजर आ रही है और इसमें और भी आग में घी जोगने का काम खेसारी लाल यादों ने कर दिया है जी अब बात करें तो आपको पता होगा कि 20 अक्टूबर से दुर्गापूजा के मौके पर पुरे देश के कई सिनेमा घरों में तक्रीबन 50 पलस सिनेमा घर चाहे हो बिहार है उत्रपदेश जहारखन दिल्ली पंजाब या फिर मुंबई हो वहां के तमाम सिनेमा घरों में इस फिल्म को रिलीज किया गया है और बिहार से ही 35 सिनेमा घरों का लिस्ट आया है और तक्रीबन स तो 50 प्लस इनेमा घरों में खेसारी लाल्यादों के इस फिल्म को रिलिज किया गया था और जिस तरीके से 20 तारी को खेसारी लाल्यादों पटो पटना हो श錯ने वाला है और इस तरीके की चीजे भुचपूरी इंडस्ट्री में बहुत कम देखने को मिला था और खेसारी लाल यादो एक नया किर्थिमान इतिहास रस्ते नजर आ रहे हैं तो सवाल ये है कि 20, 21, 22, 23, 4, 5 वादी, 24 24 है दुर्गा पूजा है पिछले दिन से लगातार नवरात्री की छुट्टी चल रही है लोगों दुर्गा पूजा देखने के लिए मार्केट में जा रहे हैं सहर में जा रहे हैं और वहां भी जा रहे हैं जहां पर ये फिर्म लगी है तो हाउस फुल हर जगा से नजर आ रहा है और मिली जानकारी के अनुसार जो पांचवे दीन का आकड़ा है वो एक करोर रुपए के पार कर गया है जी हां बात करें तो खेसार इलाल यादों के इस फिल्म का आकड़ा जो है वो कोई ओफिसियल नहीं है लेकिन जिस तरीके के अनुमानता टिकट और जिस तरीके के सेट से उसके एकोर्डिय अगर बात किया जाए तो ये आकड़ा एक करोर रुपए पार कर गया है पांचवे दिन खेस्तार इलाल यादों की फिल्म और फिल्म इतनी बेतर है कि आने वाले समय में भी ये लगातार चलती रहेगी क्योंकि सिनेमा गरूं के लिस्ट बड़ी है लोगों का इंतजार बढ़ा है और आने वाले समय में भी ये फिल्म लागातार चलती रहेगी तो ये बड़ा अपडेट था खेस्तारी लागातों की फिल्म संगर्च टू जो है वो एक करोड रूपए से जादा की कमाई कर लिए बात करें तो खेस्तारी के साथ इसमें मेगा स्री नजर आई है पराग पाडल डारेक्टर है और प्रोडूशर रतनाकर कुमार है बाकि अभी तक आपने फिल्म देखा कि नहीं देखा बताईएगा ठीक है